Welcome again Chaudhary competition classes. तो इंडियन Airforce का जो सेकंड इंटेक है 2021 का, उसकी जो PSL रिलीज़ होनी है वो 30 अप्रैल को रिलीज़ होनी है। तो आज 28 अप्रैल हो चुकी है, तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक दिन का वेट करना है, उसके पश्चात आपकी PSL रिलीज़ हो जाएगी 30 अप्रैल को। तो आज 28 अप्रैल है, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे कैंडिडेट हैं उनको इंतजार है अपनी PSL का, चाहे वह X group से बिलोंग करते हो चाहे वह वाई ग्रुप से बिलोंग करते हो। और जिन कैंडिडेट के जो नंबर हैं बिल्कुल बॉर्डर पर रहें, किसी कैंडिडेट के 43 हैं तो किसी X group में, तो किसी कैंडिडेट के वाई ग्रुप में 29.25 नंबर हैं, 29.25 नंबर हैं। तो कहीं ना कहीं उसके लिए देखिए बहुत सारे डाउट रहते हैं, वो टेंशन में रहता है कि क्या हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो देखिए वाई ग्रुप से संबंधित जितने भी मैंने आपके मन में डाउट थे वो सभी क्लियर किए थे, किस तरीके से इंडियन Airforce ने फर्स्ट इंटेक 2021 में वाई ग्रुप के लिए जितनी वेकेंसी ली थी उतनी अभी तक इंडियन Airforce द्वारा नहीं ली गई थी। तो आज हम हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो X group का रहने वाला है। इस बार जो X group की जो कट ऑफ है देखिए कहीं ना कहीं बिल्कुल हम बेस पर बात करेंगे और आपको वेकेंसी दिखाऊंगा किस तरीके से इंडियन Airforce ने अपना जो फर्स्ट इंटेक था 2021 का उसके लिए कुल मिलाकर कितनी वेकेंसी ली थी। तो एक दिन का बीच में समय है, तो आप इंडियन Airforce की ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं। इंडियन Airforce की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर एक नोटिफिकेशन लगा हुआ है। तो इस पेज को जब हम रिफ्रेश कर कर देखते हैं तो इंडियन Airforce ने अभी कोई नया अपडेट नहीं दिया है। तो आप यहाँ से देख पाएंगे इसमें जो मेडी आपका जो इंडियन Airforce वालों ने एक स्पोर्ट्स के लिए भर्ती निकाली थी, उनका जो स्पोर्ट्स होना था 26 से और 28 अप्रैल के मध्य उनका सब कुछ प्रोसेस होना हो जाना था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से ऐसा कुछ हो नहीं पाया। उनका जो मेडिकल शेड्यूल रखा गया था वो 4 से 5 मई के मध्य रखा गया था, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया था। और यह आपके इंटेक में ही इंक्लूड किए जाएंगे। जो कैंडिडेट सेकंड इंटेक 2021 के PSL की ये कहीं ना कहीं वेट कर रहे हैं, इसके लिए ही यह इनमें इंक्लूड कर दिए जाएंगे, अर्थात यह डायरेक्ट एनरोलमेंट कर दिए जाएंगे। जब आपकी 10 जून को देखिए जो पोस्टपोन नहीं होता है आपका जो एग्ज़ाम डेट है, आपका जो PSL है और आपका जो स्पोर्ट्स वालों के लिए जो भर्ती निकाली थी, यदि इससे ज़्यादा आगे नहीं बढ़ता है तो I think आपका 10 जून को डेफिनेटली आपकी एनरोलमेंट लिस्ट जारी कर दी जाएगी। जैसे ही PSL रिलीज़ हो जाएगी उसके बाद मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा कि PSL और एनरोलमेंट का, PSL से और एनरोलमेंट का जो सफ़र होता है किस तरीके से तय किया जाता है इंडियन Airforce द्वारा। तो आज हम बात करेंगे आपका जो X group है, X group में पिछली बार इंडियन Airforce द्वारा कुल मिलाकर कितनी वेकेंसी ली गई थी। देखिए यह PSL है जो कि इंडियन Airforce द्वारा 15 जनवरी को जारी की गई थी और आप यहाँ से इसकी कट ऑफ भी देख सकते हैं, 27.5 नंबर इसकी कट ऑफ गई थी। तो कहीं ना कहीं जो कट ऑफ किस तरीके से कम गई फर्स्ट इंटेक 2021 के लिए, वहीं सेकंड इंटेक 2021 के लिए जब उसका रिटन एग्जाम का जब रिजल्ट आया तो कहीं ना कहीं जो X group था उसकी X group की जो कट ऑफ गई थी 43 नंबर गई। ऐसा क्यों हुआ? और वाई ग्रुप की जो कट ऑफ गई थी आपकी 29.25 कट ऑफ गई थी। ऐसा क्यों हुआ था? तो सबसे पहले आप इस बात को अपने माइंड में नोटिस करने की कोशिश करें। देखिए, जो इंडियन Airforce का जो फर्स्ट इंटेक था 2021 वाला, उसमें जितनी भी वेकेंसी ली गई थी वो रैली के थ्रू ली गई थी। आप यहाँ से देख सकते हैं जितनी भी वेकेंसी ली गई थी सभी रैली के थ्रू ली गई थी। और इसमें जो केवल केवल और आपका जो कैंडिडेट थे सभी कैंडिडेट को एग्ज़ाम देने का मौका नहीं मिला था। इसमें केवल शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे आपके जो ट्वेल्थ की ट्वेल्थ में आपकी जो परसेंटेज होती है उसी परसेंटेज क्राइटेरिया पर केवल उन कैंडिडेट को एग्ज़ाम में देखने का मौका मिला था जिन कैंडिडेट की परसेंटेज ज़्यादा थी। तो कहीं ना कहीं इसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट बैठे थे। तो कहीं ना कहीं जब आपके एग्ज़ाम में सेलेक्टेड कैंडिडेट बैठते हैं, अर्थात कम मात्रा में कैंडिडेट बैठते हैं, तो कहीं ना कहीं उनका जो आप यहाँ से देख सकते हैं कट ऑफ भी, और दूसरा एक यह भी रीज़न है, और एक दूसरा रीज़न यह भी आपका कंपटीशन तो यहाँ भी कम हो गया, क्योंकि कम कैंडिडेट बैठेंगे तो कंपटीशन कम होगा, ज़्यादा कैंडिडेट बैठेंगे तो कंपटीशन ज़्यादा होगा। तो एक तो यह रहा आपका जो कट ऑफ थी आपकी इस वजह से कम गई थी। और वहीं दूसरा एक रीज़न आपका यह भी है, साफ साफ आप यहाँ से इस रीज़न को समझने की कोशिश करें, क्योंकि इंडियन Airforce द्वारा जब रैली की भर्ती निकाली गई थी उसमें जो समय मिला था बहुत ही कम समय मिला था, मात्र डेढ़ से दो महीने का समय भी नहीं मिला था। नोटिफिकेशन निकाला था, नोटिफिकेशन के जस्ट 10 दिन या फिर 20 दिन बाद आपकी रैली की भर्ती करा ली गई थी इंडियन Airforce द्वारा। तो इस वजह से बहुत कम समय मिला। तो कहीं ना कहीं आपकी जो कट ऑफ थी इस वजह से कट ऑफ भी कम गई। और क्योंकि आपको पता है जो स्टार की भर्ती होती है ऑल इंडिया की भर्ती होती है, उसमें जो समय मिलता है बहुत सारा समय मिल गया था, क्योंकि एग्ज़ाम पोस्टपोन होता रहा था बार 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 बार। तो इस वजह से आपका जो एग्ज़ाम शेड्यूल रखा गया था मार्च में रखा गया था, लेकिन एग्ज़ाम कब हुआ था नवंबर महीने में। तो इस तरीके से छः सात महीने आपका एग्ज़ाम खिंच गया, लंबा लंबा चले गया। तो इस वजह से जो कैंडिडेट थे उनको कहीं ना कहीं जो तैयारी करने का मौका था अच्छा खासा मिल गया था। तो इस वजह से आपकी जो कट ऑफ थी 43 चली गई थी। लेकिन बार बार ऐसा होगा नहीं। यदि इंडियन Airforce आपका आपको पता है जो फर्स्ट इंटेक है 2022 का, उसका भी एग्ज़ाम फ़िलहाल पोस्टपोन हो चुका है। तो देखिए ये तो रहा जो कैंडिडेट अपने माइंड में बात सेट करते हैं कि इस तरीके से कट ऑफ इनकी इतनी कम चली गई तो हमारी इतनी हाई क्यों चली गई थी, क्या रीज़न था। तो इसका ये दो रीज़न मैंने मेन पकड़े हैं। तो आज देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं जो कट ऑफ मैंने आपको यहाँ से दिखा दिया है, जो पिछला इंटेक था साढ़े सत्ताईस नंबर उसकी कट ऑफ गई थी। तो मैं दिखाऊंगा कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। देखिए जो PSL आती है और PSL के बाद जो एनरोलमेंट लिस्ट आती है, कहीं ना कहीं उसमें जो वेकेंसी होती है देखिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिलता है, क्योंकि PSL में अनफिट और फिट और CSB वाले कैंडिडेट का भी उसमें नाम होता है यदि वो उस कट ऑफ को पार कर गया होता है जो इंडियन Airforce द्वारा निर्धारित की जाती है। और जब आपकी एनरोलमेंट लिस्ट जारी की जाती है तो केवल उसमें फिट कैंडिडेट वालों को उसमें वरीयता दी जाती है और जिन कैंडिडेट की जो रैंक हाई होती है उन कैंडिडेट को वरीयता दी जाती है। तो जो एनरोलमेंट होती है और जो आपकी PSL होती है उसमें अंतर तो होता है।
तो मैं आपको डायरेक्ट एनरोलमेंट दिखाऊंगा, क्योंकि जिन कैंडिडेट का एनरोलमेंट लिस्ट में नाम होता है तो उन कैंडिडेट का डेफिनेटली श्योर ट्रेनिंग पर जाना तय है। लेकिन जिन कैंडिडेट का PSL में नाम है उन कैंडिडेट का बिल्कुल भी श्योर नहीं होता है कि वह कैंडिडेट ट्रेनिंग पर जाएगा ही जाएगा। यदि उसकी जो रैंक है, रैंक पर डिपेंड करता है उसकी रैंक कितनी है। देखिए जो रैंक होती है, रैंक ऊपर वाले कैंडिडेट होते हैं 1500 2000 रैंक, तो वो कैंडिडेट आराम से अपना जो क्या है कि ज्वाइनिंग कर जाते हैं। जिन कैंडिडेट की जो रैंक होती है बहुत ही देखिए कहीं ना कहीं लो स्थिति में होती है, तो वह उनके बाहर जाने के चांसेस भी रहते हैं, क्योंकि आपकी जो एनरोलमेंट लिस्ट है PSL से यहाँ तक भी आपकी 1 से 2 नंबर इंक्रीज़ हो जाती है। ऐसा देखने को मिला है, बार बार देखने को मिला है। आप यहाँ से उठाकर देखेंगे, देखिए मैं बहुत दिन से आपके लिए एनालिसिस कर रहा हूँ और बहुत सारे कैंडिडेट हो स-, हो सकता है कि यहाँ से अपना ज्ञान पेल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है उनको अच्छा के साथ अच्छा खासा मुझसे ज़्यादा ज्ञान हो तो अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फैक्ट दिखाऊंगा। उन फैक्ट को समझें और फैक्ट को समझने की कोशिश करें तो आपके समझ में सब कुछ आ जाएगा। तो आप यहाँ से देख पाएंगे जो PSL जारी की गई जब इंडियन Airforce द्वारा 25 जनवरी को, तो आप यहाँ से देख पाएंगे उसमें कुल मिलाकर 2604 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। कुल मिलाकर 115 पेज की पीडीएफ जारी की गई थी, उसमें 2604 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। तो उसमें कहीं ना कहीं एक अच्छी स्थिति हमको यह देखने को मिली थी, अपने फेवर में स्थिति हमको यह देखने को मिली थी, इसमें सभी कैंडिडेट मेन में ही रखे गए थे। आप यहाँ से जब इसको सर्च करेंगे, मेन जब डालेंगे तो सभी कैंडिडेट मेन में रखे गए थे, कोई भी ऐसा कैंडिडेट था नहीं जो कि स्टैंड बाई में रखा गया हो। तो ऐसा पहली बार देखने को मिला था कि 2604 कैंडिडेट इंडियन Airforce द्वारा केवल और केवल एक्स रूम में सेलेक्ट कर लिए जाएँ और सभी कैंडिडेट इस मेन में ही हों, स्टैंड बाई में किसी कैंडिडेट को यहाँ जगह नहीं मिली। तो, तो कहीं ना कहीं वेकेंसी तो आपकी अच्छी खासी मात्रा में थी। तो कुल मिलाकर 2604 कैंडिडेट यहाँ मेन में ही रखे गए, तो 2604 आपकी यहाँ से वेकेंसी हो गई। और इसके पश्चात आती है इंडियन Airforce द्वारा आपकी 25 फरवरी को एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट, उसमें कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा। तो उसी बेस पर हम बात करेंगे कि इंडियन Airforce द्वारा जो एक्स ग्रुप था उसमें कुल मिलाकर कितनी वेकेंसी ली गई थी पिछली बार। जो एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट जारी की गई थी इंडियन Airforce द्वारा 25 फरवरी 2021 को जारी की गई थी फर्स्ट इंटेक 2021 के लिए। जो एक्स रो आप यहाँ से देख सकते हैं, जो टैग है एक्स रो वाला, तो उसमें कुल मिलाकर जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे वो आप यहाँ से देख पाएंगे। कुल मिलाकर 331 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। आप यहाँ से इसको भी नोट करें, देखिए सबसे मेन बात यही है। और इसमें कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट मेन में रखे गए थे इस पर भी आपका डिपेंड करता है कुल मिलाकर कितनी वेकेंसी आपकी मेन में गई थी। पिछला जो इंटेक इंडियन Airforce द्वारा लिया गया है, तो आप यहाँ से देख पाएंगे कुल मिलाकर 128 ऐसे कैंडिडेट थे जो कि मेन में ही रखे गए थे। 128 कैंडिडेट मेन में रखे गए थे, जबकि ओवरऑल कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे, 331 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। तो कुल मिलाकर 203 ऐसे कैंडिडेट रहे थे जो कि आपके स्टैंड बाई में रखे गए थे और इन सभी कैंडिडेट का स्टैंड बाई क्लियर हो गया था। देखिए डेफिनेटली श्योर है, इनका जो कैंडिडेट थे 203, इन सभी का जो स्टैंड बाई था स्टैंड बाई इन सभी का क्लियर हो गया था। और क्लियर किस तरीके से हुआ था विद प्रूफ मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा। देखिए आप इसको समझने की कोशिश करें, कोई भी कैंडिडेट ये ना बोले कि कैसे क्लियर हो, हो गया, ऐसा तो देखने को नहीं मिलता है कि सभी कैंडिडेट का स्टैंड बाई क्लियर हो जाए। तो देखिए आप यहाँ से इस बात को समझने की कोशिश करें। आप यहाँ से सबसे पहले ट्रेड को देखें, कुल मिलाकर आप यहाँ से इस ट्रेड को देखें और इनटेक देखें। आप यहाँ से देख पाएंगे 25 फरवरी 2021 को यह एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट जारी की जाती है फर्स्ट इनटेक 2021 के लिए, और ग्रुप था एक्स और टेक वाला, क्योंकि इसमें जो एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर वाला था उसमें केवल एक कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया था, उसकी जो कट ऑफ गई थी 49.5 गई थी। तो कुल मिलाकर साढ़े उनचास उसकी कट ऑफ गई थी। तो आप यहाँ से लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं सबसे जो अधिक मात्रा में नंबर रहे होंगे उसी के रहे होंगे, और सबसे अधिक मात्रा में जो नंबर आए थे पिछली बार जो आपकी रैली की भर्ती हुई थी वह साढ़े उनचास ही आई थी, क्योंकि जिस कैंडिडेट के अधिक नंबर थे और देखिए कहीं ना कहीं अधिक नंबर थे और, और ये आपका जो वेकेंसी आई थी अलग अलग राज्यों में अलग अलग ट्रेड के लिए आई थी। किसी राज्य में एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर के लिए, तो किसी राज्य में टेक के लिए, किसी राज्य में नॉन टेक के लिए, तो किसी राज्य में वाई ग्रुप के लिए। तो इस वजह से आपकी इस तरीके से वेकेंसी इंडियन Airforce द्वारा निकाली गई थी। तो आप यहाँ से देख पाएंगे, तो मैंने आपको यहाँ से डाटा दिखा दिया। कुल मिलाकर 203 कैंडिडेट स्टैंड बाई में दिखाए हैं और सभी कैंडिडेट को मैंने बताया कि आपका क्लियर कर गए थे। कैसे क्लियर करे थे इस बात को समझने की कोशिश करें। आप यहाँ से देख पाएंगे कि इंडियन Airforce द्वारा इस बार जो आपका इंटेक हुआ था, पिछला इंटेक 2021 का जो फर्स्ट इंटेक था, उसमें बहुत ही देखिए कहीं ना कहीं कैंडिडेट के बहुत ही मज़े आए थे। उन कैंडिडेट के भी आनंद आ गए थे जिन कैंडिडेट को बाहर निकाल दिया गया था सेकंड इंटेक 2020 से। वो अपना क्या था कि PSL में उनका नाम था, लेकिन जब एनरोलमेंट लिस्ट जारी की गई उन जिन कैंडिडेट को स्टैंड बाई में रखा गया था उनका स्टैंड बाई क्लियर नहीं हो पाया था। तो कहीं ना कहीं उन कैंडिडेट, वो सभी कैंडिडेट अभी क्या है कि फ़िलहाल में अपना ट्रेनिंग कर रहे हैं। 28 नंबर वाले भी कैंडिडेट अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं। 28 नंबर रैली वाले नहीं थे या स्टार वाले कैंडिडेट थे। देखिए जो फॉलो कर रहा होगा कैंडिडेट मुझको, तो I think उसको सब कुछ पता होगा किस तरीके से इंडियन Airforce द्वारा पिछली बार आपका शेड्यूल रहा था, उसका जो प्रोसेस रहा था किस तरीके से रहा था, क्योंकि आपका एग्ज़ाम हुआ था हुआ नहीं था फर्स्ट इंटेक 2021 का, तो कहीं ना कहीं वह अब कन्वर्ट कर दिया गया है सेकंड इंटेक 2021 में। देखिए जो कैंडिडेट हैं इस बार में आपका जो इंतज़ार कर रहे हैं 30 अप्रैल के लिए, कहीं ना कहीं उनकी जो मेरिट बन बननी होती थी वो 31 अक्टूबर को बन जाती है और I think वो अपना ट्रेनिंग भी अब क्लियर कर जाते, 2 महीने पश्चात उनका जो पासिंग आउट हो जाते, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया कोरोना वायरस की वजह से। कहीं ना कहीं वही कैंडिडेट हैं जिन कैंडिडेट की जो मेरिट बननी थी 31 अक्टूबर 2020 में बन जानी थी और अब अब तक इनका ट्रेनिंग भी कंप्लीट लगभग लगभग हो ही जाता, तो अब इनको इंतज़ार करना पड़ रहा है। आज 28 अप्रैल है, कल 29 है, फिर आपकी 30 अप्रैल है।
और उसके पश्चात आपकी आपकी 30 अप्रैल को PSL रिलीज़ होनी है, उसके पश्चात आपकी एनरोलमेंट लिस्ट भी आएगी। तो कहीं ना कहीं ये कैंडिडेट इंतज़ार तो कर रहे हैं, तो इंतज़ार कर रहे हैं और जो कैंडिडेट अपना पेशेंस रख रहे हैं, अच्छी बात है, पेशेंस रखें। तो आप यहाँ से देख पाएंगे 16 मार्च को जब इंडियन Airforce द्वारा 2021, आप यहाँ से देखें और इनटेक देखें, फर्स्ट इनटेक 2021, आप देखिए यही फैक्ट होते हैं और इन्हीं फैक्ट को समझने की कोशिश करें। तो इसमें जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं वह 38 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। कुल मिलाकर 3 पेज की यह पीडीएफ आई थी और 38 कैंडिडेट इसमें शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। और जो 38 कैंडिडेट जो शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे इसमें से जो मेन में रखे गए थे वो 31 कैंडिडेट रखे गए थे। मैं विद प्रूफ आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं कि वह नहीं मानते, तो आप यहाँ से देख पाएंगे मेन में जो कैंडिडेट रखे गए थे राइट साइड में जो फ्रंट वाला हिस्सा है उसको देखें, 31 कैंडिडेट मेन में रखे गए थे। तो कुल मिलाकर तो इनकी ज्वाइनिंग भी देख सकते हैं, इनकी ज्वाइनिंग डेट आप यहाँ से देखें 27/3/2021, तो पिछले ही मंथ इन कैंडिडेट की ज्वाइनिंग हुई है, पिछले ही मंथ आप यहाँ से देख पाएंगे। आज 28/4 है और वही 2021 है। और जिन कैंडिडेट जो एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट में नाम आया था जिन कैंडिडेट का, तो उनकी ज्वाइनिंग पिछले मंथ हुई है। तो आप यहाँ से देख इस बात को भी नोटिस कर सकते हैं। जो आपकी एनरोलमेंट लिस्ट आई थी आपकी जनवरी में आई थी, उसके पश्चात आपकी फरवरी में ज्वाइनिंग स्टार्ट हो गई थी। तो कहीं ना कहीं जो ज्वाइनिंग का प्रोसेस चला था इस बार लंबा चला था, इस तरीका का देखने को नहीं मिलता है। तो कहीं ना कहीं वेकेंसी तो अधिक है, ये ये बात तो श्योर है। तो ये तो रही 16 मार्च वाली एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट। मैं आपको दिखाऊंगा अब जो 25 फरवरी 2021 को इंडियन Airforce द्वारा जारी की गई थी। देखिए टैग है, आप यहाँ से देख सकते हैं ग्रुप एक्स है और टैग के लिए ही है। और जबकि मैंने आपको जो इससे पहले एनरोलमेंट लिस्ट दिखाई थी वह भी आपकी ग्रुप एक्स और टैग के लिए ही दिखाई थी। उसमें कुल मिलाकर जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए तो 2604 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे और सभी कैंडिडेट मेन में रखे गए थे। और इसके पश्चात आपकी 25 फरवरी को आती है, 25 फरवरी वाली पर चलते हैं। तो आपको यहाँ से ये बात समझनी पड़ेगी, आप यहाँ से देख सकते हैं ग्रुप एक्स और टैग के लिए, आप यहाँ से इस बात को समझें। और वही 25 फरवरी 2021 को आपकी एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट, तो आप यहाँ से इनटेक को भी देख सकते हैं, फर्स्ट इनटेक 2021, उसमें जो कुल मिलाकर कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए वो तो आप यहाँ से देख पाएंगे, ये मैंने आपको दिखा दिया है। तो कुल मिलाकर देखिए ये 331 कैंडिडेट जो थे, 203 कैंडिडेट इसमें स्टैंड बाई में रखे गए थे। तो 203 कैंडिडेट स्टैंड बाई, उन सभी का स्टैंड बाई क्लियर हो गया था, तभी तो आपकी 16 मार्च को एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट निकाली गई थी इंडियन Airforce द्वारा। तभी तो आपका देखिए कहीं ना कहीं इन सभी कैंडिडेट का स्टैंड बाई क्लियर हो गया होगा, तभी तो निकालेंगे वह। और ऐसा तो है नहीं कि इनका स्टैंड बाई क्लियर ना हो। और उन कैंडिडेट को जो 16 आपको मार्च को एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट जो इंडियन Airforce द्वारा निकाली गई थी, जबकि उसमें 31 कैंडिडेट आपके मेन में रखे गए थे। तो तभी तो आपको मेन में देंगे जब जो पिछले वाला उनको जो एनरोलमेंट लिस्ट जारी की है इंडियन Airforce द्वारा, उनका जब तक पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाएगा, वो ज्वाइनिंग पर नहीं चले जाएंगे, वो उनके द्वारा वेकेंसी फिल नहीं करा ली जाएंगी, तो अगली वो आपकी लिस्ट क्यों निकालेंगे। तो कहीं ना कहीं इन सभी का स्टैंड बाई क्लियर हो गया था। तो जब आपकी पहली लिस्ट आई तो उसमें छब्बीस सौ चार कैंडिडेट थे, और जब आपकी 25 फरवरी को दूसरी एनरोलमेंट लिस्ट आई तो उसमें कुल मिलाकर तीन सौ इकतीस कैंडिडेट, एक देखिए दो लिस्ट आई थी, एक दूसरी लिस्ट में आपको दिखाऊंगा नहीं, आप यहाँ से देखिए इतना सब कुछ मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो उस बात को आप यहाँ से मान भी मानेंगे भी आप। उसमें कुल मिलाकर एक कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किया गया था, और वह भी आपका जो शॉर्ट लिस्ट किया गया था एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर वाला कैंडिडेट था, मैं दिखा दूंगा आपको बाद में। तो आप यहाँ से देख पाएंगे कुल मिलाकर जो वेकेंसी हो गई थी अब तक 25 फरवरी 2021 तक केवल एक रूम में वो आपकी उनतीस सौ पैंतीस वेकेंसी हो गई थी, उनतीस सौ पैंतीस वेकेंसी। उसके पश्चात आपकी 16 मार्च को एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट आती है, उसमें 38 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे, जबकि उसमें से इकतीस ऐसे कैंडिडेट रहे थे जो कि मेन में ही रखे गए थे। तो आप यहाँ से देख पाएंगे जो कि उनतीस सौ पैंतीस तो वही हो गए आपका 25 फरवरी तक, और इकतीस कैंडिडेट ये मेन वाले, तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो ओवरऑल जो कैंडिडेट हो गए आपके यहाँ से देख सकते हैं उनतीस सौ छियासठ कैंडिडेट हो गए ओवरऑल, केवल और केवल एक्स ग्रुप में। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो एक्स ग्रुप की जो वेकेंसी होने वाली है कहीं ना कहीं तीन हज़ार के आसपास आपकी वेकेंसी है, जो डेफिनेटली श्योर है। मैंने विथ प्रूफ आपको दिखाया भी है किस तरीके से इंडियन Airforce द्वारा ने अपना जो पिछला इंटेक लिया था उसमें भी अप्रॉक्स तीन हज़ार वेकेंसी ली थी, वही बीस से पच्चीस वेकेंसी तो कम रह गई थी, तो वही आपकी अप्रॉक्स यानी आप मान सकते हैं कि उनतीस सौ पचास से लेकर तीन हज़ार के मध्य आपकी वेकेंसी होने वाली है, उनतीस सौ पचास से लेकर तीन हज़ार के मध्य आपकी वेकेंसी होने वाली है। यह PSL का नहीं है, जब मैंने आपको एनरोलमेंट लिस्ट दिखाई है, PSL में तो कुछ और होगा, PSL में तो आंकड़ा कुछ अलग रहता है। PSL में बत्तीस सौ चौहत्तर कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे, लेकिन यह केवल रैली वाली थी। और जबकि देखिए कहीं ना कहीं इसमें बहुत सारा आपको लंबा प्रोसेस समझना पड़ेगा और बहुत ही ज़्यादा पेंच फंसा था पिछली बार किस तरीके से इंडियन Airforce ने सेकंड इंटेक दो हज़ार बीस वालों को जिस तरीके से ज्वाइनिंग दिलाई थी, तो कहीं ना कहीं वह लंबा पेंच है, उसको आप बिल्कुल ना समझें। केवल इस बात को ही आप यहाँ से देखें, आपका जो वेकेंसी होनी है इस बार उनतीस सौ से तीन हज़ार के मध्य ही, आप बिल्कुल अपने माइंड में इस बात को बैठा के ही चलें। तो इस बार आपकी जो एक्स ग्रुप की कट ऑफ है, तो मैं आपको बताता हूँ जो आपकी कट ऑफ है कहीं ना कहीं वेकेंसी पर डिपेंड करती है। यदि आपकी वेकेंसी अधिक मात्रा में है तो आपकी कट ऑफ कहीं ना कहीं कम जाएगी, वेकेंसी जब कम होंगी तो आपकी कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो इस बेस पर आपकी जो एक्स ग्रुप था उसकी जो रिटन एग्जाम की कट ऑफ गई थी फोर्टी थ्री कट ऑफ गई थी। तो आपकी PSL की जो कट ऑफ होने वाली है सेम ही रहने वाली है। आपकी जो PSL की कट ऑफ है फोर्टी थ्री ही रहने वाली है, क्योंकि इस बार वेकेंसी भी अधिक मात्रा में उनतीस सौ से तीन हज़ार के मध्य आपकी वेकेंसी होंगी। तो जिन कैंडिडेट के 43 नंबर हैं या फिर 43 के आसपास हैं तो वह कैंडिडेट बिल्कुल भी टेंशन ना ले। जो कोई भी आपके मन माइंड में कोई टेंशन चल रही है तो उस टेंशन को अपने माइंड से निकाल दें। आपका जो PSL में आपका डेफिनेटली नाम आने ही वाला है। तो आपको यही बताना था, विद प्रूफ आपको मैंने सब कुछ दिखाया भी था। तो थैंक्स, जय हिंद।